हेलो स्टूडेंट्स, मैं रवि रंजन आप लोगों का स्वागत करता हूं Magnet Brains Hindi में, जो आपको प्रोवाइड करता है छठी से बारहवीं कक्षा के सभी विषयों के कंप्लीट Video Course, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि एक चैप्टर या दो चैप्टर के बाद आपसे कहा जाए कि इसका सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा, किसी तरह का कोई चार्ज पे करना पड़ेगा, ऐसा आपको कुछ नहीं बोलने वाले। और आपको मिलने वाला है best quality content with expert. यहाँ पर क्या है, सभी टीचर्स जो हैं वो अपने अपने विषय में एक्सपर्ट हैं और ये आपको देने वाले हैं बेस्ट क्वालिटी कंटेंट। और इस बेस्ट क्वालिटी, क्वालिटी कंटेंट के साथ भाई हमें तो होना है कामयाब, तो हम होंगे कामयाब। तो इसी के नारे के साथ हम करते हैं Video को स्टार्ट और इसमें देखते हैं भाई आज क्या पढ़ने वाले हैं। तो आज हम लेके आए एक न्यू चैप्टर जिसका नाम है सांख्यिकी, और सांख्यिकी करने वाले हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन। भाई सांख्यिकी के प्रैक्टिस क्वेश्चन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो आपको डिजाइन किए, आपके लिए डिजाइन किए गए हैं सीबीएसई बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड के लिए, या फिर कोई स्टेट बोर्ड जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप है, जैसे mp board है, rajasthan board है, UP board है, इनके अंदर भी इस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं। यानी कि यहाँ पर आपको मिलने वाला है कंप्लीट पैकेज, वो भी बेस्ट क्वालिटी का कंप्लीट पैकेज जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसके प्रैक्टिस क्वेश्चंस यहां हम करने वाले हैं आपके लिए स्टार्ट। तो आज हम पढ़ने वाले हैं पार्ट वन, यानी पहले पार्ट में किस टाइप के क्वेश्चंस हैं, मतलब यहां पे हम करेंगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन जो जो आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। चलो भाई, तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो आज हम पढ़ने वाले हैं वर्गीकृत आंकड़ों के का समांतर माध्यम, माध्य के बारे में पढ़ने वाले हैं कि भाई माध्य क्या है। तो माध्य के आधार पर आज करने वाले हैं क्वेश्चन जो कि पार्ट वन में हम करेंगे। और माध्य में भी क्या चीज़ है, तो माध्य की बात बताएं तो माध्य होते हैं तीन प्रकार से हम माध्य को निकालते हैं। तो एक है आपका प्रत्यक्ष विधि जिसे हम कहते हैं डायरेक्ट मेथड कहते हैं, दूसरा है संक्षेप विधि जिसे शॉर्टकट मेथड कहा जाता है, या फिर कहते हैं कल्पित माध्य विधि जिसे कहते हैं एज्यूम मीन मेथड, ठीक है, यही है हमारा सेकंड मेथड। थर्ड मेथड की बात करें तो यह है पग विचलन विधि, यानी इसे कहता है स्टेप डेविएशन मेथड, ठीक है। ये तीन चीजें आपकी हैं, ये तीन मेथड हैं जिससे कि हम निकालते हैं कोई भी जो हमारे पास वर्गीकृत आंकड़े होते हैं उनका माध्य निकाला जाता है, ठीक है। अब हम देखेंगे आज क्या पढ़ेंगे, तो आज हम पढ़ने वाले हैं, आज पढ़ने वाले हैं प्रत्यक्ष विधि, जो डायरेक्ट मेथड था उसके आधार पर क्वेश्चंस पढ़ने वाले हैं। यानी इस प्रत्यक्ष विधि के आधार पर जितने टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, बन सकते हैं, वो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो आप इसको पढ़ोगे तो इसके बाद बोर्ड में इससे अगर प्रत्यक्ष विधि से कोई भी क्वेश्चन आता है इससे बाहर नहीं आने वाला, ठीक है। तो यहाँ पर आपको प्रत्यक्ष विधि को पढ़ना पढ़ना है और इसको पढ़ते हो तो भाई मार्क्स तो आपके आने वाले हैं बिल्कुल अच्छे। तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं इसी के साथ। तो इसमें क्या चीज दे रखा है, तो इसमें हमें दे रखा है निम्न बारंबारता आवंटन का माध्य ज्ञात कीजिए, मतलब यहां पर करना है माध्य ज्ञात। तो माध्य ज्ञात कैसे करेंगे, देखो इसमें क्या करेंगे हम सिंपल से लेकर मॉडरेट और हॉट क्वेश्चन तक हम लेके जाएंगे, मतलब हार्ड क्वेश्चन तक लेके जाएंगे कि भाई हर टाइप के क्वेश्चन करेंगे। तो ऐसा नहीं कि आप देखो भाई ये simple question sir simple simple करा रहे हैं, मुश्किल वाले तो वो छूट जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं। आप शुरू से जुड़े रहिए, आखिर तक देखते रहना कि भाई हम करने वाले हैं हर टाइप के क्वेश्चन, हर टाइप के क्वेश्चन को लेकर आएंगे जो कि आपके बोर्ड के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से होगा, ठीक है। चलो भाई यहां पर देखते हैं, पहले भाई एक्स और एफ की बात करते हैं। तो देखो एक्स जो दे रखा है, एक्स हमें दे रखा है और एफ दे रखा है, एक्स आई और एफ आई कह लें। तो एक्स का मान कितना है यहाँ पे, एक्स क्या है, एक्स होता है आपके नंबर्स जो कि क्या है चार छः नौ दस पंद्रह जो भी आपको दे रखा है। तो हमने लिख दिया यहाँ पे चार छः नौ दस और पंद्रह।
ये चीज होगी। एफ की बात करें तो ये आ रहा है हमारे पास पाँच, दस, दस, सात और आठ, तो ये चीज़ आ गया हमारे पास। और इसको स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दूं कि आपको क्या करना है, इसकी कंसेप्ट वीडियो को जरूर देख लेना है। अगर आप इसके कंसेप्ट वीडियो जो भी इसके, इसको मैंने एक्सप्लोर किया हुआ है, इसके एनसीईआरटी का सॉल्यूशन किया हुआ है, करवा रखा है, उस उन वीडियो को पहले देख लेना कि उनके अंदर हमने इन क्वेश्चनों के कंसेप्ट को पढ़ा था कि भाई माध्य कैसे निकाला जाता है, माध्य होता क्या है, देखो होता क्या है, कैसे निकालता, हर चीज़ हमने उसमें एक्सप्लोर की थी, ठीक है। अगर आप उस चीज़ को, उसके फॉर्मुलेज को और जो मैं, मैंने उसके बारे में बताया था, डीपली बातें बताई थी, अगर वो पढ़ लेते हो तो फिर उसके बाद ये प्रैक्टिस क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होने वाले हैं, ठीक है। चलो भाई, तो उसको भी पढ़ना जरूर है, अगर आपको आता है, पता है तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं पता तो एक बार जरूर देख लेना उन वीडियो को, ठीक है। चलो भाई, यहाँ देखते हैं ये एक्स आई और एफ आई है, ओके। अब हमें निकालना है, देखो माध्य कैसे निकालते हैं, तो माध्य का फॉर्मूला होता है, देखो डायरेक्ट मेथड में, जो हमारा डायरेक्ट मेथड है, प्रत्यक्ष विधि है, इसके अंदर माध्य का फॉर्मूला क्या था, तो होगा sigma F I X I बटे में सिग्मा एफ आई, ठीक है, ये चीज़ है sigma F I X I बटे में सिग्मा एफ आई, ये चीज़ें हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर देख रहे हैं भाई एक्स आई एफ आई, हमें चाहिए ये ये चीज़ें, मतलब पहले क्या चाहिए, एफ आई एक्स आई का गुणा करना है। तो पहले हम क्या करेंगे, तो पहले करेंगे हम एक्स आई और एक्स आई का गुणा करेंगे। अब इसका गुणा करेंगे तो कैसे होगा, चार पंचे बीस आ रहा है, तो ये आ गया <laughs> बीस। छः को दस से गुना करेंगे तो साठ आ जाएगा, तो साठ आ गया। नौ को दस से किया तो नब्बे आ गया। दस को सात से किया तो सत्तर आ गया, और पंद्रह को आठ से किया तो हो गया हमारा पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, ये चीज़ आ गया हमारे पास, ठीक है। उसके बाद क्या है, ये है हमारा सिग्मा, ठीक है, सिग्मा यानी समेशन। तो ये चीज़ें है क्या, इसका मतलब होता है सबको जोड़ना, सबको जोड़ना। तो पहले लिखा है सिग्मा एफ आई यानी सिग्मा एफ आई, यानी हमें क्या करना है, इस एफ आई को सबको जोड़ना है। तो एफ आई को जोड़ोगे तो क्या आएगा, तो यहाँ हम देख सकते हैं दस दस बीस पाँच पच्चीस हो गया, और ये सात सात चौदह पंद्रह, पच्चीस और पंद्रह कितने हो गए, तो तीस और चालीस, चालीस आ गया। तो हम देख सकते हैं एफ आई का जो जोड़ है वो आ रहा है चालीस, बहुत बढ़िया। इसकी बात करें तो इसको भी जोड़ते हैं तो इसमें जीरो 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 तो जीरो ही आ गया, ठीक है। और छः दो आठ, आठ आठ और नौ सत्रह, और सत्रह और सात सत्रह, सत्रह और नौ की बात करते हैं तो छत्तीस हो जाएगा, सत्रह और नौ छब्बीस का छः हासिल दो और दो और एक तीन हो जाएगा, तीन सौ साठ आ गया, ठीक है। यानी एफ आई एक्स आई का जोड़ जो आया है वो तीन सौ साठ आया है, और जो एफ आई का जोड़ आया है वो चालीस आया है। अब इसमें देखो ये क्या है हमारे पास, ये हमारे पास है सिग्मा एफ आई और एक्स आई है, मतलब क्या है, एफ आई एक्स आई का जोड़ है। सिग्मा का मतलब क्या होता है, सिग्मा का मतलब होता है जो भी यहाँ पर लिखा है सिग्मा के साथ में उसके पूरे सीरीज को जोड़ देना, ठीक है, उसका जो पूरा सीरीज है उसको जोड़ दिया गया है, तो उसी को कहा जाता है सिग्मा। और यहाँ सिग्मा का मतलब इस सीरीज को जोड़ा है, तो चालीस आ गया। इसके मान को हम रखेंगे यहाँ और निकालेंगे माध्य। चलो भाई <coughs> तो माध्य के लिए क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा 360 बटे में 40, 360 बटे में 40। अब इसको जैसे हम डिवाइड करते हैं तो 0 से 0 गया, चार नीम छत्तीस, यानी यहाँ पर क्या है, माध्य का फॉर्म आ गया 9। यहाँ पर माध्य कितना आ गया, 9 आ गया है। तो ये बहुत इजी क्वेश्चन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर आपको एक्स आई दे रखा है जो हमने एक कॉलम में लिखा, एफ आई दे रखा है जो दूसरे में लिखा, ठीक है, और एफ आई एक्स आई को गुना कर दिया और जो फॉर्मूले में था वो हमने यहाँ पर निकाल लिया और उसको वहाँ पर पुट कर दिया, आंसर एग्जैक्ट, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। चलो भाई इसको हमने कर दिया नोट, आप इसको नोट सॉरी सॉल्व कर दिया है और आप इसको नोट कर सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे पास देखा है, निम्नलिखित बारंबारता में बांटने में आ, का माध्य। देखो इसका माध्य छः दे रखा है, इसका माध्य छः पहले से दे रखा है। देखो क्वेश्चन के टाइप अलग अलग होते जाएंगे, अलग अलग तरह के क्वेश्चन देखते जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसका माध्य दे रखा है छः, यानी कि मैं कहूँ तो यहाँ पर माध्य इसका छः दे रखा है पहले से। चलो बहुत बढ़िया। अब कहा है तो P का मान ज्ञात कीजिए, P जो है उसका मान ज्ञात करना है। अब यहाँ पर हम देखें ये X है <coughs> और ये FI है। X की बात करें तो ये दो आ रहा है, ये चार आ रहा है, ये छः आ रहा है, ये दस आ रहा है और ये P प्लस पाँच आ रहा है, ठीक है भाई, P प्लस पाँच आ रहा है। FI की बात करें तो ये क्या क्या आ रहा है, तो तीन आ रहा है, दो तीन एक दो, ये आ रहा है, ठीक है। अब देखो माध्य की बात कर रहे हैं, माध्य अगर छः दे रखा है तो हम इसमें लगाएंगे क्या, माध्य का फॉर्मूला। और माध्य का फॉर्मूला क्या होता है, तो ये होता है sigma F I X I और बटे में सिग्मा एफ आई और इसी के बराबर छः होगा, यही होगा। तो पहला काम है हमें sigma F I X I और सिग्मा एफ आई निकालना है। तो पहले एफ आई एक्स आई तो निकाल लें, तो एफ आई और एक्स आई को गुणा करेंगे तो तीन दूनी <coughs> छः, चार दूनी आठ, छः तिया अट्ठारह, दस एकम दस, और पी को इससे गुना करेंगे तो दो पी प्लस में दस आ जाएगा, ठीक है, दो पी प्लस में दस आ गया है। चलो जी बहुत बढ़िया। अब इसमें करना है इसका सिग्मा निकालना है, तो सिग्मा एफ आई की बात करें तो कितना आ रहा है, तो तीन दो पाँच, तीन आठ नौ और दो ग्यारह, ग्यारह आ रहे हैं, तीन तीन छः और पाँच ग्यारह, चलो भाई ठीक है ग्यारह आ रहे हैं, तो ये हमने ग्यारह लिख दिया। यहाँ की बात करें तो क्या क्या चीज़ें आ रही हैं, तो हम देख रहे हैं इसमें दस अट्ठाईस, अट्ठाईस और छः चौंतीस, और चौंतीस और आठ बयालीस, और बयालीस और दस बावन, मतलब हम लिख सकते बावन प्लस में दो पी लिख सकते हैं, <coughs> ये लिख सकते हैं यहाँ पे। तो ये अट्ठाईस था, अट्ठाईस और छः चौंतीस, चौंतीस और आठ बयालीस, और बयालीस और दस बावन, ठीक है। चलो ये आ गया हमारे पास। अब जो जो चीज़ें आई है उसको वहाँ रख देते हैं, तो यहाँ पर देखो मैं इसी के साथ यहीं पर रख देता हूँ। Sigma F I X I कितना है, बावन प्लस में दो पी, ठीक है, और सिग्मा एफ आई कितना है, ग्यारह है, और बराबर में छः है, भाई बराबर में छः है क्योंकि फॉर्मूला आपका यही था, इसके बराबर में छः तो इसकी वैल्यू यहाँ लिखी, नीचे वाले की वैल्यू यहाँ लिखी और छः का छः रहने दिया, ठीक है। ग्यारह को उठा के छः से गुना किया, बावन प्लस दो पी बराबर में ग्यारह छिक छियासठ आ जाएगा। चलो भाई ये भी ठीक है। इस बावन को उठा के दूसरी साइड ले आके माइनस कर देंगे। <coughs> ठीक है, दो पी बराबर में हो जाएगा छियासठ माइनस में बावन, और ये आ जाएगा कितना, तो ये आ जाएगा चौदह बराबर में दो पी। ठीक है, अब पी का मान कितना आएगा, तो पी को लिए हम दो से भाग कर देंगे, यहाँ पे पी को ले आएंगे चौदह बटे में दो आ जाएगा और दो से चौदह कट जाएगा, सात आ जाएगा, तो पी का मान आ गया सात। ठीक है, पी का मान सात आ गया और यही हमें निकालना था। ठीक है, पी का मान सात था और वही हमें निकालना था और यहाँ पर पी का मान आ चुका है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन भी बन सकते हैं, ठीक है ना, और बनते भी है, बने भी हैं कई बार। ठीक है, तो ठीक है, इसको आप इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसको नोट कर सकते हैं। और आते हैं हम फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके, तो अगला क्वेश्चन हमारे पास देखा दे रखा है, यदि निम्नलिखित बारंबारता बांटन का माध्य जो दे रखा है वो सात पॉइंट पाँच दे रखा है। ठीक है, अब देखो इसमें क्या हो, पिछले क्वेश्चन में हमने क्या देखा था, तो पी ऊपर मिसिंग था भाई, एक नंबर ऊपर मिसिंग था। इसमें हम देख रहे हैं भाई पी नीचे मिसिंग है, यानी एफ आई के अंदर पी मिसिंग है। ठीक है, चलो भाई ये चीज़ हो गई। अब इसको क्या करते हैं, इसको करते हैं हम सॉल्व। भाई जैसे पिछली बार क्या था वही चीज़ होगी एग्जैक्टली, लेकिन थोड़ा सा अलग क्या है कि इसमें एफ आई में निकालना है, तो क्वेश्चन में थोड़ा सा अलग हो गया है। ओके, तो ऐसे ही क्वेश्चन में थोड़ा थोड़ा सा चेंजेस करके अलग अलग क्वेश्चन बनते हैं और वो चीज़ हम आपको अलग अलग टाइप के बताते जा रहे हैं। चलो भाई ठीक है, यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो इसमें हम देख रहे हैं एक्स आई और एफ आई, दो चीज़ें हमारे पास है। एक्स आई की बात करें तो क्या है, तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह, तो यहाँ पर क्या है तीन पाँच सात नौ ग्यारह और तेरह, ये चीज़ आ गई। एफ आई की बात करें तो क्या आ रहा है छः आठ पंद्रह पी आठ चार, तो छः आठ पंद्रह पी आठ और चार, ये चीज़ आ गया। ठीक है, अब हमें निकालना, देखो निकालना क्या था, तो निकालने में क्या है माध्य वाला ही फार्मूला लगेगा, जो कि हमारे पास क्या है sigma F I X I बटे में सिग्मा एफ आई है। ठीक है, ये चीज़ हमारे पास आ रही है। ओके, अब यहाँ पर हम देख रहे हैं एक्स आई तो ये आ गया, एफ आई तो ये आ गया, हमें चाहिए sigma F I X I. तो हमें क्या करना है, पहले यहाँ पे एक्स आई एफ आई निकाल लेते हैं। ठीक है, छः तिया आएगा अट्ठारह, ओके, आठ पंचे चालीस आ गया, और पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच आ गया। ठीक है, पी को नौ से करेंगे तो नौ पी आ जाएगा। ठीक है, आठ को ग्यारह से करेंगे तो अट्ठासी आ जाएगा, और तेरह चौके बावन आ जाएगा। भाई ये चीज़ तो आ गई हमारे पास। ठीक है, अब इसमें हम देख रहे हैं नीचे चाहिए sigma F I. Sigma F I का मतलब क्या है, एफ आई जो भी हमें दे रखा है उसको यहाँ करेंगे सिग्मा एफ आई, और इसको कर सकते हैं क्या, ये हमारे पास आ जाएगा sigma F I X I आ जाएगा, ये दोनों चीज़ आ जाएगी। अब इसको जोड़ लेते हैं, जोड़ के कितना आएगा, तो हम यहाँ देख पा रहे हैं भाई छः और आठ कितना हो रहा है, छः चार दस, आठ आठ सोलह और पंद्रह इकतीस, इकतीस और दस इकतालीस, इकतालीस प्लस में पी आ रहा है। इसको पूरा आप जोड़ लेना, ग्यारह कितना इकतालीस प्लस में पी आ रहा है, ठीक है। मैंने क्या करा, छः और चार दस कर दिया, आठ आठ सोलह, सोलह और पंद्रह इकतीस होता है, इकतीस दस इकतालीस हो गया, इकतालीस लिख दिया और पी का पी लिख दिया। ओके चलो भाई ठीक है। यहाँ की बात करते हैं, इसको ऐड करने लगते हैं तो क्या आएगा, तो हम देख पा रहे हैं आठ दूनी सोलह, देखो इसको मत जोड़ना, इसको मत जोड़ना, क्यों नहीं जोड़ना, क्योंकि नाइन पी है और नौ पी नहीं जुड़ेगा इसमें, ठीक है। पी वाला पी के साथ जुड़ेगा, पी वाला नंबर के साथ तो जुड़ नहीं सकता, ठीक है, तो इसको रहने देना। तो आप देखते हैं क्या है, तो आठ और आठ सोलह, मतलब आठ दो दस और आठ पाँच तेरह, मतलब तेईस आ रहा है, तेईस का तीन हासिल दो, ठीक है। चार एक पाँच और दो सात, सात और आठ पंद्रह, पंद्रह पाँच बीस का जीरो हासिल दो, दो और एक तीन आ गया, मतलब तीन सौ तीन आ गया, ठीक है, तीन सौ तीन आ गया है। उसके बाद हम देख रहे हैं नाइन पी भी है, तो ये भी तो जुड़ेगा, तो इसको अलग से लिख देंगे प्लस में नाइन पी, ठीक है, ये ये आ गया और ये आ गया। ओके, अब इसको रखते हैं फॉर्मूले के अंदर। फॉर्मूले में क्या एक्स आई हमारे पास क्या है, तो ये दे रखा है सात पॉइंट पाँच, एक्स आई दे रखा है सात पॉइंट पाँच और बराबर में sigma F I X I कितना दे रखा है, तो तीन सौ तीन प्लस में नौ पी आ रहा है, तो ये आ रहा है तीन सौ तीन प्लस में नौ पी आ रहा है, ठीक है। इसके बटे में कितना आ रहा है, तीन सौ तीन प्लस में नौ पी बटे में आ रहा है इकतालीस प्लस में पी आ रहा है, तो ये आ जाएगा इकतालीस प्लस में पी आ गया। चलो भाई बहुत बढ़िया, ये आ गया हमारे पास। अब इसको क्या करते हैं, इसको उठा के इधर लेके आते हैं, ठीक है, और गुना कर देते हैं, गुना हो रही है तो हम देख पा रहे हैं सात पॉइंट पाँच को इकतालीस से करेंगे, तो इकतालीस को हमने किया सात पॉइंट पाँच से गुना, तो पाँच एकम पाँच, आठ पंचे चालीस, सात एकम सात, सात चौक अट्ठाईस, ये आ रहा है तो पाँच सात आठ चार बारह और तीन आएगा, मतलब ये आ रहा है हमारे पास कितना, तीन सौ सत्ताईस पॉइंट पाँच आ रहा है। तो हमने क्या किया, इसको उठा के इधर गुना कर दिया, तो ये आ रहा है तीन सौ सत्ताईस पॉइंट में पाँच प्लस में पी से गुना होगा तो क्या होगा, सात पॉइंट पाँच पी आ जाएगा, अब बराबर में तीन सौ तीन प्लस में नौ पी है, ये चीज़ आ चुका है। अब क्या करते हैं, सात पॉइंट पी को उठा के इस साइड लेके आते हैं, तीन सौ तीन को उठा के इस साइड लेके आते हैं, तो यहाँ हम देख पा रहे हैं तीन सौ सत्ताईस पॉइंट पाँच माइनस में तीन सौ तीन बराबर में कितना आ रहा है, तो नौ पी माइनस में सात पॉइंट पाँच पी, ये चीज़ आ गया आपके पास। ओके, अब इस तीन सौ सत्ताईस में से तीन सौ तीन गया, कितना बचेगा, तो यहाँ हम देख सकते हैं भाई चार तीन सात, मतलब चौबीस बच गया, यानी ये आ गया चौबीस पॉइंट पाँच। और यहाँ पर अगर इसको माइनस करते हैं तो ये कितना आएगा, तो नौ में से साढ़े सात जाएगा, तो ये बच जाएगा डेढ़, मतलब वन पॉइंट फाइव, ये बच गया one point five, one point five P बच गया। चलो भाई ठीक है, यहाँ पर ये इतना आ चुका है, ये चीज़ हो गया। अब इसको भाई पी का मान निकालते हैं तो पी का मान कितना आएगा, तो पी का मान आएगा चौबीस पॉइंट पाँच बटे में एक पॉइंट पाँच पी, एक पॉइंट पाँच आ जाएगा, ये चीज़ आ जाएगा हमारे पास, ठीक है भाई। चार तीन सात सत्ताईस पॉइंट पाँच, ठीक है, रियल आ गया, ठीक है, बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे इसको भाई काटने की बात करते हैं तो पॉइंट से पॉइंट कट जाएगा, ठीक है। अब पंद्रह के पहाड़े में क्या ये आता है, पंद्रह के पहाड़े में दो सौ पच्चीस नहीं आ रहा तो पाँच से पहले काट देते हैं, पाँच तिया पंद्रह और ये पाँच चौक बीस, पाँच नहीं पैंतालीस, ये आ गया। तीन से जब इसको भाग करते हैं तो कितना आ जाएगा ये, तो तीन एकम तीन, तीन छः अट्ठारह, पॉइंट में एक बचा है तो तीन तिया नौ, ये आएगा आपके पास। P का मान आ गया सोलह पॉइंट तीन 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 तीन, इस तरह से चलता जाएगा, ठीक है। तो P का मान इतना आ चुका है आपका। तो यानी कि हमें क्या करना था इसमें, हमें सिर्फ वही इस फॉर्मूले का यूज़ करना था जो कि माध्य क्या है, sigma F I X I बटे में सिग्मा एफ आई। यहाँ जो दो चीज़ें दे रखी है उससे एक्स आई निकाला है, एक्स आई था एफ आई था, उसको गुना किया एफ आई एक्स आई निकाल दिया, उनका समेशन निकाला, उनका सिग्मा निकाला, उसकी वैल्यू रखी और बस जोड़ घटा गुना भाग, इतना ही करना है, ठीक है। चीज़ें आराम से होती जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। चलो भाई इसको नोट कर लीजिए और उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसको इरेज कर देता हूँ मैं। हम्म। अगला क्वेश्चन हमें दे रखा है निम्न बारंबारता बांटन में अज्ञात राशियों, अज्ञात राशि क्या है, ये दो चीज़ें अज्ञात दिख रही है आपको, ये नहीं पता और ये नहीं पता, ठीक है। इनको आपको ज्ञात करना है, ठीक है, जिनको रिक्त छोड़ा गया है, जबकि इस बांटन का माध्य दे रखा है, देखो माध्य दे रखा है इसका कितना है एक पॉइंट चार छः, ये माध्य इसका दे रखा है। चलो भाई इसी के अनुसार इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर ये एक्स है और ये एफ है, तो एक्स की बात करें तो ये एक्स लिखा और इसको लिखा एफ, एक्स आई और एफ आई। एक्स आई की बात करें तो जीरो एक दो तीन चार पाँच है, इस तरह से चीज़ें। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं ये ज़ीरो है, एक है, दो है, तीन है, चार है और पाँच है, ठीक है। एफ आई की बात करें तो ये छियालीस आ गया, ठीक है। पहला वाला खाली है तो खाली को इसको मान लिया एक्स और इसको मान लिया वाई, इस तरह से मान सकते हैं, ठीक है। तो ये आ गया आपका एक्स और ये आ गया वाई, और साथ में कितना है पच्चीस प्लस में दस, पच्चीस के बाद दस है, फिर पाँच है, और इनका कुल दे रखा है दो सौ, देख रहे हो, इनका कुल दो सौ दे रखा है, यानी sigma F I, sigma F I कितना दे रखा है वो दो सौ दे रखा है। चलो भाई अच्छी बात है। उसके बाद इसका माध्य जो दे रखा है, माध्य क्या दे रखा है, तो माध्य की बात करें तो माध्य हमें दे रखा है एक पॉइंट चार छः, ये भी दे रखा है, इतनी चीज़ दे रखी है। तो पहले हम इसका फार्मूला फार्मूले के अकॉर्डिंग निकालते हैं, क्योंकि माध्य का फार्मूला हमें पता है क्या होगा, sigma F I X I बटे में सिग्मा एफ आई बराबर में कितना आ रहा है, तो एक पॉइंट चार छः आ रहा है। भाई ये sigma F I X I बटे में सिग्मा एफ आई बराबर में एक पॉइंट चार छः आ रहा है। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब इसमें हम देखेंगे भाई एक्स आई एफ आई जो चाहिए था हमें उसको निकालते हैं यहाँ पे, एक्स आई एफ आई, ठीक है। जीरो को छियालीस से गुना करेंगे तो जीरो आएगा, एक्स को एक्स से करेंगे तो एक्स आएगा, वाई को दो से करेंगे तो दो वाई आएगा, <laughs> पच्चीस तिया पिचहत्तर आएगा, दस चौक चालीस आएगा और पाँच पचम पच्चीस आएगा, ये चीज़ आ गया। ठीक है भाई, इनको अगर हम जोड़ते हैं, इनको अगर जोड़ते हैं तो कितना आ जाएगा, तो इसको जोड़ते हैं हमारे पास आ जाएगा भाई कितना, पिचहत्तर और पच्चीस सौ हो जाएगा, एक सौ चालीस, यानी हम कह सकते हैं sigma F I X I जो है ये आ रहा है एक सौ चालीस प्लस में कितना है, एक्स प्लस में दो वाई, एक्स प्लस में दो वाई, ये चीज़ आ गई हमारे पास। ठीक है, एक्स प्लस में दो वाई आ गई, एक सौ चालीस प्लस में एक्स प्लस में दो वाई, चलो भाई डन। इसकी बात करें, एफ आई की बात करें, ठीक है, एफ आई की बात करें तो ये हमारे पास दो सौ आ रखा है। ओके, अब इसको हम यहाँ पर लिखते हैं sigma F I X I कितना है, तो एक सौ चालीस प्लस में एक्स प्लस में दो वाई बटे में सिग्मा एफ आई जो कि कितना आ रहा है दो सौ आ रहा है, तो इसको हम दो सौ लिखेंगे, एक पॉइंट चार छः आ जाएगा। चलो भाई ठीक है, इसको गुना करते हैं, नीचे से ऊपर की तरफ गुना करेंगे, ऊपर गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा ये एक सौ चालीस प्लस में एक्स प्लस में दो वाई, और इसको हमने गुना किया तो ये आ रहा है दो सौ बानवे। भाई इसको जब दो सौ से गुना करेगा तो ये दो सौ बानवे आएगा, ठीक है, एक दो दो सौ बानवे आ जाएगा, बिल्कुल सही है। ओके, यहाँ से अगर मैं एक सौ चालीस को दूसरी तरफ घटाता हूँ तो घटाते ही क्या आ जाएगा, तो हम कह सकते हैं यहाँ पर आ जाएगा x प्लस में दो वाई बराबर में कितना आ रहा है, तो दो सौ बानवे माइनस में एक सौ चालीस आ रहा है। ठीक है भाई, एक सौ चालीस को उठा के दूसरी तरफ भेज देंगे तो एक सौ चालीस घट जाएगा दो सौ बानवे में से। ठीक है, तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं x प्लस में दो वाई बराबर में कितना आ जाएगा, तो चौदह दूनी अट्ठाईस मतलब एक सौ बावन हो जाएगा। ये आ गई आपकी पहली समीकरण। कैसे निकाली हमने, इसके थ्रू इसको पहला समीकरण निकाल लिया। दूसरे समीकरण के लिए क्या करना है, तो हमें पता है इस पूरे का योग दो सौ है, लिखा हुआ है दो सौ। अब हम इसको योग करके भी तो देख लें कितना आ रहा है, तो कितना आ रहा है, तो छियालीस और पच्चीस को जोड़ेंगे, पच्चीस और पाँच तीस, तीस और दस चालीस, चालीस और छियालीस कितना होगा, छियासी हो जाएगा। तो यानी इसको अगर जोड़ा जाए, इस एफ आई को जोड़ा जाए, तो ये हमारा आ रहा है एफ आई को जोड़ के छियासी प्लस में एक्स प्लस में वाई और बराबर में आ रहा है दो सौ। तो ये चीज़ है हमारे पास। ठीक है, इसको अगर पूरे को जोड़ते हैं तो ये आ रहा है छियासी प्लस एक्स प्लस वाई बराबर में दो सौ है, जो कि दो सौ दिया हुआ है। यहाँ से छियासी को दूसरी तरफ लेके जाएंगे तो कितना आ जाएगा, एक्स प्लस में वाई, और छियासी को उधर जाके माइनस करते हैं तो माइनस करते आ जाएगा एक सौ चौदह। ये आ गई दूसरी समीकरण। अब इन दोनों समीकरण को करना है हल, और वो करेंगे हम विलोपन विधि के द्वारा हम इसको करेंगे। तो विलोपन विधि की बात करते हैं तो भाई विलोपन विधि क्या है, विलोपन विधि तो हमने तीसरे चैप्टर में पढ़ाई है कि भाई विलोपन विधि को किस तरह से करते हैं, देखते हैं भाई किस तरह से होता है। तो यहाँ वहाँ आते हैं नेक्स्ट पेज पे, अगले पेज पे ले लेते हैं भाई जिसके अंदर हम इसको सॉल्व करेंगे। हाँ, तो यहाँ पर हमारे पास दो जो दो समीकरण दिए हुए थे वो क्या है, एक्स प्लस दो वाई बराबर में एक सौ बावन, ये हो जाएगा, एक मिनट, एक्स प्लस में दो वाई बराबर में आ रहा है हमारे पास एक सौ बावन, ठीक है भाई, एक सौ बावन आ गया। दूसरा हमारे पास है एक्स प्लस में वाई बराबर में एक सौ चौदह, एक्स प्लस में वाई बराबर में है एक सौ चौदह। चलो भाई ठीक है, इसको इस तरह से लेकर एक्स से एक्स कट गया, हम पहले वाले समीकरण में से दूसरे को घटा रहे हैं, एक्स से एक्स कट गया, दो वाई में से वाई गया तो सिर्फ बचा वाई, और एक सौ बावन में से ये जाएगा तो कितना बचेगा हमारे पास, चौदह दिन अट्ठाईस चौतीस बयालीस, ये हमारे पास आ जाएगा अड़तीस, ठीक है भाई, अड़तीस आ गया हमारे पास, ठीक है। अब यहाँ पर y का मान अड़तीस आ गया, y के मान अड़तीस को जब यहाँ रखेंगे तो x का मान कितना आ जाएगा, तो x प्लस में अड़तीस बराबर में एक सौ चौदह है। अब x का मान निकालेंगे तो एक सौ चौदह माइनस में अड़तीस जाएगा, ठीक है भाई, अड़तीस को माइनस कर देते हैं। तो अड़तीस की बात करें तो कितना माइनस हो जाएगा ये, तो दस अस्सी और अस्सी और छिहत्तर, छिहत्तर चीज़ हो जाएगी हमारे पास। तो हम इसमें करेंगे आठ छः चौदह चौरासी आएगा, चौरासी और हाँ बिल्कुल सही है, ठीक है। इसमें से माइनस किया हमारे पास छिहत्तर आ गया, तो एक्स का मान छिहत्तर आ गया है और वाई का मान आ गया है अड़तीस। ये दो मान हमारे पास आ चुके हैं जो कि हमें दिख रहा है, एक्स का मान छिहत्तर और वाई का मान अड़तीस है ना, एक्स का मान छिहत्तर और वाई का मान अड़तीस, और ये दोनों संख्याएं आपकी यहाँ वाली आ गई है, एक्स का मान छिहत्तर है, वाई का मान अड़तीस है, पहला छिहत्तर है दूसरा अड़तीस है। ओके, चलो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास दे रखा है कि पांच सिक्कों के एक साथ हजार बार, एक हजार बार क्या किया है, उछाला गया, मतलब पांच सिक्के हमारे पास हैं उनको एक हजार बार उछाला गया। चलो भाई ठीक है भाई। उसके बाद क्या है, प्रत्येक बार चित आए सिक्के की संख्या के प्रेक्षित किया गया, मतलब जितने भी सिक्के जो हैं उनमें चित कितनी बार आ रहा है वो देखा जा रहा है, ठीक है। चलो भाई, तो प्रत्येक प्रति उछाल जीरो एक दो तीन चार पाँच जो भी चीज़ है, मतलब कितने हेड आ रहे हैं उसमें से काउंट करने हैं हमें, ठीक है भाई। पांच सिक्के हमने उछाले हैं उसमें कितने हेड आ रहे हैं, ठीक है, वो काउंट करना है हमें इसमें। चलो भाई ठीक है, क्योंकि हज़ार बार उसने उछाला है तो उसमें से देखना है भाई, उसी को उसी को ऑब्जर्व कर कर एक डाटा बनाया गया है। यहाँ पर क्या डाटा बनाया गया है कि मान लो मैंने पाँच सिक्के फेंके, पांच सिक्के एक बार में उछाले और उसमें से एक भी बार हेड नहीं आया, मतलब जीरो हेड है। तो जीरो हेड कितनी बार आया, तो अड़तीस बार ऐसा हुआ है कि एक भी बार हेड नहीं आया, पांचों बार टेल आ गया, ठीक है, पांचों बार मतलब चित नहीं आया, ठीक है ना, पट आ गया पांचों बार, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, जीरो जो आए हैं हेड, जीरो हेड आए हैं अड़तीस बार, चलो ठीक है। एक हेड जो आया है वो एक सौ चौवालीस बार आया है, एक हेड जो आया है वो एक सौ चवालीस बार आ गया, ठीक है। दो हेड जो आया तीन सौ बयालीस बार, तीन हेड जो आया दो सौ सतासी बार, चार के पाँच में से चार बार हेड आ गया एक सौ चौंसठ बार, और पांचों के पांच हेड आए हैं पच्चीस बार। ये चीज़ में दे रखी है, ठीक है। चलो भाई, अब इसमें क्या है, तो जब भी यहाँ पर देखोगे जो चीज़ें आती है उसको कहा जाता है एफ आई, ये हमारा एफ आई आ गया, ठीक है। और यहाँ पर जितनी बार संख्या वो आ रखी है तो वो हमारी है एक्स आई, ठीक है भाई, ये हो गया। अब इनको क्या किया गया है, इनको जोड़कर टोटल तो हज़ार आया है, क्योंकि भाई हज़ार बार उछाला गया था। ठीक है, तो यानी हम कह सकते हैं यहाँ पर सिग्मा एफ आई ये आ रखा है एक हज़ार आ रखा है। ओके चलो भाई, इसके बाद इसने क्या कहा है, प्रति उछाल माध्य चितो, मतलब जो mean number of head per toss, मतलब कि हेड आने की क्या प्र, प्र, मतलब कि माध्य क्या है, हेड आने का माध्य निकालना है। ठीक है, तो हेड आने का माध्य मतलब इस क्वेश्चन का माध्य निकालना है, तो उसका माध्य कैसे निकलेगा, तो एक्स आई पता है, एफ आई पता है, हमें एक्स आई एफ आई निकालना है। तो यहाँ पर मैं एक कॉलम और बनाता हूँ जो कि आएगा एक्स आई एफ आई आएगा। चलो भाई ठीक है, ये आ जाएगा एक्स आई एफ आई आ जाएगा। ओके, अब यहाँ पर हम देख सकते हैं भाई गुना करेंगे तो जीरो को जब अड़तीस से गुना करेंगे तो कितना आएगा, तो जीरो आएगा, पहला जीरो आ गया। एक को जब 144 से गुना करेंगे तो 144 ही आएगा, बहुत बढ़िया। दो को जब 342 से करेंगे तो कितना आएगा, तो ये आएगा छः सौ चौरासी। चलो भाई, तीन को करेंगे दो सौ सत्तासी के साथ तो कितना आ जाएगा, तो सात या इक्कीस और आठ या चौबीस और पच्चीस छब्बीस और तीन दूनी छः, छः और दो आठ, भाई आठ सौ इकसठ आ गया। ठीक है, चार को जब एक सौ चौंसठ से करेंगे तो कितना होगा, चार चौक सोलह, छः चौक चौबीस और एक पच्चीस और चार एकम चार और दो छः, छः सौ छप्पन आ गया। ठीक है, पाँच को जब पच्चीस से करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ पच्चीस आ जाएगा। ये हमारे पास आ गया जो कि हमने सबको गुना गुना करके निकाल लिया। ठीक है, अब इनको जोड़ते हैं यहाँ पर, क्योंकि हमें निकालना है क्या, sigma F I X I. ठीक है, इसको अगर जोड़ते हैं तो आ रहा है हमारे पास छः चार दस, चार चौदह पंद्रह बीस, बीस का जीरो हासिल दो। ठीक है, अब यहाँ देख रहे हैं हम कितना आ रहा है, चार दो छः, छः बारह, बारह आठ बीस, बीस सात सत्ताईस का सात हासिल दो। ठीक है, अब यहाँ पर कितना आ रहा है, तो छः छः बारह आठ बीस, बीस दो बाईस और दो चौबीस, मतलब चौबीस सौ सत्तर आ रहा है, चौबीस सौ सत्तर आ गया। ठीक है, ये आ गया sigma F I X I आ गया। ओके, अब इसमें माध्य जो निकालना है तो माध्य का फॉर्मूला क्या था, तो माध्य का फॉर्मूला हमें पता ही है, ये है sigma F I X I बटे में सिग्मा एफ आई, ये चीज़ है। Sigma F I X I की बात करें तो कितना है, चौबीस सौ सत्तर, तो इसको लिखा हमने चौबीस सौ सत्तर। और सिग्मा एफ आई की बात करें तो ये कितना आ रहा है, तो ये आ रहा है एक हज़ार, तो एक हज़ार लिख देंगे उसमें। ठीक है भाई, इसको डिवाइड करते ही भाग करते ही आ रहा है दो पॉइंट में चार सात, ये मीन आ गया, ये माध्य आ गया है। ठीक है, यहाँ पर ये माध्य आ गया है कि भाई हेड आने का माध्य कितना है, हेड का माध्य क्या आ रहा है तो दो पॉइंट चार सात, यानी अगर आप पाँच बार उछाल रहे हो, पाँच बार टॉस कर रहे हो, मतलब पाँच सिक्कों का टॉस कर रहे हो हज़ार बार, तो इसका जो एवरेज जैसा जो आ रहा है वो आ रहा है दो पॉइंट चार सात आ रहा है। ठीक है, चलो भाई आप इसको नोट कर सकते हैं और उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
ओके, तो अगला क्वेश्चन हमारे पास देखा है, चार विद्यालयों के विद्यार्थी निम्न आंकड़ों के सारणी के अनुसार गणित की परीक्षा में सम्मिलित हुए हैं। ठीक है, शामिल हुए हैं। यहाँ पर क्या हो रहा है भाई, चार विद्यालय हैं, उसमें क्या किया गया है भाई, मैथ्स का पेपर हुआ है, उसके अंदर उन्होंने पार्टिसिपेट किया है। तो इसमें क्या है, विद्यालय विद्यार्थियों की संख्या, मतलब पहले विद्यालय से साठ बच्चे थे, दूसरे विद्यालय से अड़तालीस बच्चे थे, तीसरे विद्यालय से एक्स बच्चे थे जो कि नहीं पता, और चौथे विद्यालय से चालीस बच्चे थे। और इनका जो एवरेज मार्क्स जो आया है, मतलब औसत जो अंक आए हैं वो कितना आया है, पिचहत्तर आया है, अस्सी आया है, पचपन आया और पचास आया है, ये इन्होंने दे रखा है। चलो भाई ठीक है। उसके बाद इसमें यदि चारों विद्यालयों के सभी विद्यार्थियों का माध्य जो है वो छियासठ आ रखा है, मतलब इसका टोटली जो माध्य आ रखा है, यानी कि जो मैं माध्य की बात करूं तो ये आ रखा है इसका छियासठ आ रखा है। चलो भाई एक चीज़ दे रखी है। तो तीसरे तीसरे विद्यालय के इस परीक्षा में सम्मिलित हुए कुछ कुल विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए, मतलब कि x का मान ज्ञात करना है, x का मान ज्ञात करना है। ओके चलो भाई ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, जो विद्यार्थियों की संख्या है तो इसको मानते हैं हम xi, ये xi आएगा, और यहाँ पर जो औसत मार्क्स आ रहे हैं ये fi आ रहा है। ठीक है, अब क्या करेंगे भाई, xi पता है, fi पता है, अब यहाँ पर निकालना है। देखो माध्य का हमारा फॉर्मूला था sigma F I X I बटे में सिग्मा एफ आई बराबर में छियासठ, तो मतलब ये दोनों मान हमें पता होना चाहिए। तो मान का मतलब क्या है, पहले हमें निकालना है sigma F I X I निकालना है, सिग्मा एफ आई और एक्स आई आ गया। ठीक है, ये चीज़ आएगा। अब हम देख पा रहे हैं भाई क्या चीज़, एक्स आई को एफ आई से गुना करेंगे तो साठ को पिचहत्तर से गुना करेंगे, तो साठ को पिचहत्तर से गुना करने में क्या हो जाएगा, तो छः पंचे तीस और छः सत्ते बयालीस और तीन पैंतालीस, पैंतालीस सौ आ गया। ठीक है भाई, पिचहत्तर को साठ से गुना किया पैंतालीस सौ आ गया, छः पंचे तीस, छः सत्ते बयालीस, ठीक है। अड़तालीस को हम अस्सी से गुना करेंगे तो कितना होगा, तो आठ आठ चौंसठ और आठ चौक बत्तीस, छः अड़तीस, ये आ गया हमारे पास। ठीक है, x को जब पचपन से गुना करेंगे तो पचपन एक्स आ जाएगा। ठीक है, चालीस को पचास से गुना करेंगे तो कितना आएगा, पाँच चौक बीस, मतलब दो हज़ार आ रहा है। ठीक है, फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमें चाहिए सिग्मा एफ आई, तो भाई इसको जोड़ना पड़ेगा पहले, तो इसको जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, तो सात पाँच बारह तेरह और आठ पाँच तेरह छब्बीस, दो सौ साठ, ये आ रहा है भाई। इन दोनों को गुना किया तो ये कितना एक सौ तीस आ गया, इसको गुना सॉरी जोड़ा है, जोड़ा है, इन दोनों को जोड़ा है तो एक सौ तीस आ गया, इन दोनों को जोड़ा तो ये भी एक सौ तीस आ गया, और दोनों को जोड़ के तीन सौ दो साठ आ गया। ठीक है, चलो भाई दो साठ आ गया। इसको अगर जोड़ते हैं तो कितना आएगा, तो इसको जोड़ने के लिए देखो इसको नहीं जोड़ना, पचपन एक्स को नहीं जोड़ना क्योंकि एक्स है वो अलग से लिखा जाएगा। तो यहाँ पर हम कर रहे हैं सिग्मा एफ आई और एक्स आई, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं ज़ीरो का ज़ीरो आ जाएगा, चार का चार आ जाएगा, ठीक है, आठ पाँच तेरह का तीन हासिल एक, और एक आते कितना हो जाएगा, चार एक पाँच तीन आठ और नौ दस, ये आ गया हमारे पास। Sigma F I X I कितना आ गया, दस तीन सौ चालीस, ये चीज़ आ चुका है। चलो भाई ठीक है, और प्लस में प्लस में आएगा पचपन एक्स, प्लस में पचपन एक्स आ गया। अब इनको रखते हैं यहाँ पर, यहाँ पर रखेंगे तो क्या आएगा, तो ये आ रहा है हमारे पास दस तीन सौ चालीस, दस हज़ार तीन सौ चालीस ये आ गया, और प्लस में पचपन एक्स और बटे में आ रखा है कितना, दो सौ साठ, बराबर में है छियासठ। चलो भाई ये चीज़ आ गया। इस 260 को उठा के छियासठ से गुना करेंगे इस साइड, तो गुना करते ही कितना हो जाएगा, तो हम यहाँ पर साइड में गुना कर लेते हैं भाई कि 200 मतलब 26 को छियासठ से गुना कर लेते हैं, तो छः छः छत्तीस का छः हासिल तीन, और छः दूनी बारह और तीन पंद्रह, छः पाँच एक, छः ग्यारह सात एक, मतलब ये आ रहा है जब इसको इससे गुना करोगे तो ये दस हज़ार तीन सौ चालीस है, प्लस में पचपन एक्स है, और बराबर में ये कितना आ रहा है एक सात एक छः जीरो, ठीक है, मतलब सत्रह हज़ार एक सौ साठ आ रहा है। ओके, अब इसको उठा के दूसरी तरफ भेजेंगे तो हम कह सकते हैं भाई पचपन एक्स जो आ रहा है वो कितना आएगा, सत्रह हज़ार एक सौ साठ में से माइनस करेंगे दस हज़ार तीन सौ चालीस, ये चीज़ माइनस हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर हम देख पा रहे हैं भाई तीन सौ चालीस, सोलह दूनी बत्तीस, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी घटेगा इसके अंदर से तो छः हज़ार आठ सौ बीस ये आएगा हमारे पास। ठीक है, छः हज़ार आठ सौ बीस आएगा जैसे हम इसको घटाएंगे। अब इसके बाद यहाँ पर x है और पचपन को ले आएंगे नीचे, और पचपन से क्या ये कट रहा है, क्या ये कट रहा है, तो हम देखते हैं भाई ग्यारह, ग्यारह पच्चे पचपन आ गया, और ग्यारह से इसको काटेंगे तो ग्यारह छः छियासठ और ग्यारह दूनी बाईस, छः सौ बीस आ गया। ठीक है, पाँच से अब ये भी कट रहा है, तो पाँच से कितने पे कट रहा है, तो पाँच से पाँच एकम पाँच, और पाँच से जब इसको काटेंगे हम तो पाँच एकम पाँच आएगा, पाँच दूनी दस आएगा, और पाँच चौक बीस आ गया, एक सौ चौबीस आ गया, यानी एक्स का मान आ गया एक सौ चौबीस। यानी हम यहाँ कह पाएंगे कि भाई ये जो एक्स आ रहा है, ये एक्स जो आ रहा है वो कितना आ रहा है, तो ये आ रहा है आपका एक सौ चौबीस, एक्स का मान एक सौ चौबीस आ गया। ठीक है, तो यानी तीसरे वाले में से जो तीसरे तीसरी कक्षा है, ठीक है, तीसरी वाली जो कक्षा उसमें से एक सौ चौबीस विद्यार्थियों ने पार्टिसिपेट किया था मैथ्स के पेपर में। ठीक है, चलो भाई इसको बस आपको सॉल्यूशन करना है और कोई काम ज़्यादा नहीं है, क्योंकि इसमें जनरली आपको दे ही रखा है। क्या क्या चीज़ दे रखी है, एक्स बस था, यानी पहले निकालना एफ आई एक्स आई, और जो एफ आई एक्स आई आया है उसको वहाँ रख दिया, जो एफ आई आया है सिग्मा एफ आई वो रख दिया है, और उसको कैलकुलेट किया गया है, कैलकुलेट करके एक्स का मान निकाला गया है। ठीक है, चलो भाई इसको आप नोट कर लो, उसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन हमें दे रखा है निम्न बारंबारता बांटन का समांतर माध्य माध्य ज्ञात कीजिए। देखो इसमें क्या है, देखो जिसमें आपको दे रखा है वर्ग अंतराल, ठीक है, पहले सीधे एक्स आई दिया हुआ था, इस बार देखो वर्ग अंतराल दे रखा है, और वर्ग अंतराल के अकॉर्डिंग कैसे क्वेश्चन सॉल्व होगा तो उसको देखते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पर भी हमें माध्य निकालना है, तो माध्य के लिए सबसे पहले जो वर्ग अंतराल जिसे हम कहते हैं सी आई कहते हैं, ठीक है, तो जो सी आई दे रखा है हमें, सी आई दे रखा है वो कितना दे रखा है, जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, ये चीज़ हमें दे रखा है, ठीक है। उसके बाद सी आई के बाद एफ आई की बात करते हैं। एफ आई कितना है, तो एफ आई की बात करें तो यहाँ पर आ रहा है सात दस पंद्रह आठ दस, मतलब सात आ रहा है, दस आ रहा है, पंद्रह है, आठ है और दस है, ये एफ आई आ गया। ओके, देखो ये हमें क्लास इंटरवल मतलब वर्ग अंतराल दे रखा है और ये हमें एफ आई दे रखा है कि भाई दस, जीरो से दस के बीच में जो आ रही है संख्या वो सात है, है, ठीक है। मतलब अगर मान लो कि यहाँ पर बात की जाए कि रन मारने जैसे मार्क्स लाने की बात की जाए तो जीरो से दस मार्क्स कितने बच्चों का है, तो सात बच्चों का है, उस अनुसार है। दस से बीस बच्चों के, दस से बीस के बीच में नंबर कितने बच्चों के आए तो दस बच्चों के आए, तो उस अकॉर्डिंग हुआ। तो पहला वाला आएगा सी आई जो कि हमने यहाँ लिखा है, और नीचे क्या है जो बच्चों की संख्या थी उसको हमने एफ आई लिख दिया। ओके, उसके बाद इस सी आई से निकाला जाता है एक्स आई, और एक्स आई कैसे निकालते हैं तो जीरो प्लस दस बटे में दो, मतलब सी आई के अंदर जो छोटा वाला और बड़ा वाला दोनों को जोड़ो और बटे में दो करो, या फिर कहो कि भाई इसके मिड पॉइंट को देख लो। मिड पॉइंट मतलब जीरो और दस के बीच का मिड पॉइंट क्या होता है, तो इसका मध्य बिंदु होता है पाँच, तो वही पाँच हो जाएगा। पाँच लिखो डायरेक्टली या फिर दोनों को जोड़ के बटे दो करो तब भी वही आएगा, तो यानी पाँच आ रहा है। दूसरे की बात करते हैं डिफरेंस कितने का आ रहा है, दस दस का डिफरेंस है सब में, सब में दस का डिफरेंस है, तो इसमें भी दस का ही डिफरेंस होगा। इसको अगर जोड़ते भी हो तो बीस और दस तीस होगा, तीस बटे में दो कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा, तो पाँच से पंद्रह आ रहा है, तो देख रहे हो आप दस का अंतर आ रहा है। तो जितना अंतर यहीं होता है वही इतना अंतर होता है यहाँ पे, यानी बार बार करने की ज़रूरत नहीं है। पाँच से पंद्रह आया और पंद्रह से सीधे पच्चीस आएगा, और पच्चीस से पैंतीस आएगा, और पैंतीस से पैंतालीस आएगा, ठीक है, ये चीज़ हो गया। ओके चलो भाई, उसके बाद देखो हमें निकालना है क्या, माध्य निकालना है। तो माध्य का फॉर्मूला था हमारे पास क्या, तो sigma F I X I बटे में सिग्मा एफ आई, तो यही फॉर्मूला था। तो इसी फॉर्मूले को हमें कंप्लीट करना है, इसी फॉर्मूले को कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर हम पहले एफ आई एक्स आई निकालते हैं, तो एफ आई एक्स आई निकालेंगे, <coughs> सात पंचे पैंतीस आ गया, इसको करेंगे तो एक सौ पचास आ गया, <coughs> पच्चीस को करेंगे तो ढाई सौ, और ढाई सौ के बाद एक सौ पच्चीस, तीन सौ पचहत्तर आ जाएगा, ठीक है। पैंतीस को आठ से करेंगे तो आठ पंचे चालीस और आठ तिया चौबीस, नीचे आ जाएगा दो सौ अस्सी आ गया। दस को पैंतालीस करेंगे तो चार सौ पचास आ जाएगा, ठीक है भाई। ये आ गया तुम्हारा एफ आई एक्स आई, और यहाँ पर ये आपका है एफ आई, तो इसमें निकालेंगे सिग्मा एफ आई और इसमें निकालेंगे sigma F I X I निकालेंगे, ठीक है, ये दो चीज़ें आ जाएगी। सिग्मा एफ आई की बात करें तो क्या चीज़ हमारे पास आ रहा है, तो यहाँ पर दस दस बीस और दस तीस, तीस के बाद सात पाँच पंद्रह, बीस, पचास आ रहा है हमारे पास, ठीक है भाई। इसको पचास लिख सकते हैं कि भाई दस बीस तीस आ गया और सात और आठ पंद्रह आ गया और पाँच बीस आ गया, तीस बीस पचास हो गया, ठीक है। इसकी बात करें तो इसमें देखो क्या हो रहा है, तो पाँच पाँच दस का जीरो हासिल एक, ठीक है। अब इसमें क्या है, सात तीन दस और एक ग्यारह, नहीं सात तीन दस, दस बीस, आठ अट्ठाईस और एक उनतीस का नौ हासिल दो, ठीक है भाई। दो हासिल लेते तीन दो पाँच एक छः चार दस दो बारह, ये आ रहा है बारह सौ नब्बे आ गया। Okay, sigma F I X I बारह सौ नब्बे है और ये है पचास, इसको हम यहाँ रख देंगे। यहाँ रखते कितना आ गया, तो ये आ गया हमारे पास बारह सौ नब्बे, ठीक है। और बटे में कितना आ रहा है, तो बटे में पचास आ रहा है, ठीक है भाई। ये पचास आ रहा है, जीरो से जीरो कट गया, पाँच से हम इसको भाग करते हैं तो पाँच दूनी दस और पचम पच्चीस पॉइंट में पाँच अठे चालीस, मतलब यहाँ पर हमारा मीन जो आ रहा है, माध्य जो आ रहा है वो कितना आ गया, पच्चीस पॉइंट आठ आ गया, पच्चीस पॉइंट आठ माध्य आ चुका है। तो इसको आप नोट कर सकते हो कि वर्ग अंतराल वाले क्वेश्चंस में इस तरीके से करना पड़ेगा। यानी इसमें नया सिर्फ यही था कि वर्ग अंतराल जो दे रखा था उससे पहले एक्स आई निकालना पड़ेगा, और पहले के क्वेश्चन में एक्स आई पहले से दे रखा था, ठीक है। तो यहाँ पर बस इतनी सी ही एक्स्ट्रा चीज़ थी और यहाँ पर आपको ने सॉल्व कर लिया, ठीक है। चलो भाई आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो और आते हैं हम फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके, तो आज हमने ये टाइप वन के टाइप वन के जो क्वेश्चन थे वो कर दिए हैं कंप्लीट। मतलब हमने अभी क्या है, प्रत्यक्ष विधि डायरेक्ट मेथड, डायरेक्ट मेथड के अनुसार जितने भी क्वेश्चंस आपके जिस टाइप के अलग अलग टाइप्स के क्वेश्चन बनते हैं जो आज तक बने हैं उसी के आधार पर क्वेश्चंस बनाए गए और अलग अलग टाइप के क्वेश्चन कर दिए गए, जिससे आपका पूरा पूरा रिवाइज हो गया डायरेक्ट मेथड, ठीक है। तो यहाँ पर हमने टाइप वन के क्वेश्चन को कर लिया है कंप्लीट। अब नेक्स्ट वीडियो में आएंगे टाइप टू के साथ आएंगे और लेके आएंगे डिफरेंट और अच्छे अच्छे क्वेश्चन, ठीक है, जो आपके बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से ही होंगे। ओके, चलो इसी के बाद मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ मैग्नेट ब्रेन के बारे में। मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है hundred percent free education KG से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के लिए। और आपकी सुविधाओं के लिए मैग्नेट ब्रेन ने लॉन्च किया है मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट जो कि है W dot magnet brains dot com. और इस वेबसाइट की खासियत ये है कि इसमें आपको डाटा मिलने वाला है बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से, यानी कि class wise, subject wise, teacher wise, इस तरह से सारा डाटा बिल्कुल अरेंज्ड है। यानी आपको अगर कोई भी चीज़, कोई भी टॉपिक के बारे में पढ़ना है तो आप इसमें बहुत ईजिली, बहुत आसान तरीके से पढ़ सकते हैं। और वो कैसे, तो यहाँ पर देखते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है कि हमारे पास शुरू में तीन चार सेक्शन दिए हुए हैं कि English medium, N T S C, olympiad और हिंदी मीडियम, इस तरह के चारों हैं जिसके अंदर अलग अलग क्लासेस के अलग अलग क्लासेस का डाटा है। अब जैसे कि आप हो हिंदी मीडियम में <coughs> तो आप हिंदी मीडियम पर क्लिक करेंगे। हिंदी मीडियम पे क्लिक करते हैं आपने टेंथ क्लास को सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करते हैं आप देखोगे टेंथ क्लास के जितने भी टीचर्स हैं वो आपके सामने आ गए। अगर आपको किसी भी टॉपिक में कोई भी दिक्कत होती है, जैसे कि मान लो अभी हम हम पढ़ रहे हैं सांख्यिकी, और सांख्यिकी के ही कंसेप्ट वीडियो को आपको देखना है, वो कहाँ ढूंढोगे आप, ठीक है। तो उसके लिए आप यहाँ पर आइए, इसके अंदर क्या है, वॉच now पे क्लिक करो यहाँ पे मेरे सामने वॉच नाउ पे क्लिक करते के साथ <laughs> यहाँ पर आपके सामने पूरी लिस्ट आ जाएगी, ठीक है, पूरी लिस्ट आ जाएगी। इसमें हमने हर एक टॉपिक को पूरा कंप्लीट किया हुआ है, तो आप यहाँ पर उस टॉपिक को देख सकते हैं और देखते के साथ उसको पढ़ सकते हैं बड़े आराम से। और जैसे यहाँ पर आप क्लिक करोगे, क्लिक करते के साथ ऐसी कुछ वीडियो आ जाएगी और बड़े आसान आराम से आप देख पाओगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, ठीक है। और इसी के बाद मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, मैग्नेट ब्रेन के यूट्यूब चैनल पर आप जा, आप जा सकते हो और यहाँ पर होती है रेगुलर क्लासेस, और रेगुलर क्लासेस देखना बिल्कुल ना भूलें। जितने आप रेगुलर रहेंगे, पंक्चुअल रहेंगे, तो उतना ही आपके लिए फायदेमंद रहेगा। जैसे कि आप ट्यूशन क्लासेस, स्कूल क्लासेस को रेगुलर ज्वाइन करते हैं, वैसे ही आप इसको रेगुलर ज्वाइन कीजिए, जिससे कि आप होने वाले हैं बिल्कुल साफ और आपकी तैयारी होने वाली है बिल्कुल बेहतरीन, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप क्लासेस के टाइमिंग के बारे में जानकारी चाहते हैं तो इसके लिए आप कम्युनिटी पर क्लिक कीजिए। कम्युनिटी में आपको प्रॉपर टाइमिंग मेंशन हो रहेगी कि भाई कौन से सब्जेक्ट की क्लास किस टाइम पे होने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको अपडेट करते अपडेट कर सकते हैं, दे, देख सकते हैं। और इसके अपडेशन के लिए आप इसको सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। और इसी के बाद मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, मैग्नेट ब्रेन ने हिंदी मीडियम में भी कोर्सेज को लॉन्च कर रखा है, जो कि छठी से लेकर बारहवीं कक्षा तक के लिए है। यानी कि अब हिंदी मीडियम को भी बाहर कहीं जाने की कोई जरूरत नहीं है, उनको भी हर चीज़ें यहाँ पर मिल जाएगी। यानी आप अपने रिलेटिव में, फ्रेंड सर्कल में, क्लासमेट्स में जो भी हैं उनको ये चीज़ें सजेस्ट कर सकते हैं, जिससे आपके फायदे के साथ साथ उनका भी फायदा हो, ठीक है। तो इसी के बाद मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि मैग्नेट अगर आपको वीडियोस अच्छी लगी तो इसको लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते रहिए। Okay bye, thank you.